नमस्कार, आज हम बात करने वाले हैं पीएच। आपके बालों के लिए और स्कैल्प के लिए कौन सी पीएच अच्छी है और आपको कोई भी shampoo काम में लेते वक्त किस पीएच का shampoo लेना चाहिए। ये थोड़ा सा साइंटिफिक है, फिर भी आप इसको समझ पाएंगे। पीएच से तात्पर्य होता है फ्री हाइड्रोजन, या उसकी एसिडिक है या अल्कली है। 7 पीएच यदि किसी की है तो वो न्यूट्रल कहलाता है। 7 to 14 की जो रेंज है उसको अल्कली बोलते हैं और 7 के नीचे एसिडिक होता है। 7 के ऊपर जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे वो अल्कलाइन नेचर उसकी बढ़ती जाएगी और 7 के नीचे जैसे नीचे जाएंगे एसिडिक प्रवृत्ति बढ़ती जाएगी। अब आता है कि हमारे बाल की नॉर्मल पीएच क्या है। बाल की नॉर्मल पीएच एसिडिक होती है 3.67, लेकिन स्कैल्प की पीएच होती है 5.5, 5.4, मींस स्लाइटली एसिडिक। अब ये क्यों इंपॉर्टेंस रखती है? आपका कोई भी जो shampoo है जो आप काम में लेना चाहते हैं या साबुन आप काम में लेते हैं वो स्लाइटली एसिडिक होना चाहिए, मींस उसकी पीएच 5.5 टू 6.5 की रेंज में होनी चाहिए, क्योंकि एसिडिक पीएच से हमारे यहाँ के स्कैल्प के फंगल इन्फेक्शन, बैक्टीरिया, ऑयल जो सीक्रेट होता है उसको क्लीन करने के लिए हमें एसिड की आवश्यकता होती है। जो भी अच्छे क्वालिटी के सोप आते हैं उनका प्रॉपर सोपोनिफिकेशन होता है तो वो एसिडिक बन जाते हैं, और यदि नहीं तो फिर एल्कली रहते हैं जो आपके बालों के लिए नुकसान होता है। अब पीएच यदि एल्कली होगी तो क्या होगा? एल्कली पीएच होने से जो हमारे हेयर के स्केल्स होते हैं, शिंगल्स होते हैं, वो ओपन अप हो जाते हैं और जब हम साफ करते हैं तो वाटरिंग या रिंजिंग और उसको हेल्प करती है, और जब स्केल्स ओपन हो जाते हैं तो पानी, वाटर हेयर शाफ्ट में चला जाता है और उसमें जो प्रोटीन है केराटिन उसका हाइड्रोलिसिस हो जाता है, जिससे केराटिन का जो स्ट्रक्चर है वो बिगड़ जाता है, डिसफिगर्ड हो जाता है, जिससे बालों का तिरछा होना, करली होना या टेढ़े मेढ़े होना या कमजोर होना हो जाता है। इसलिए वो ब्रिटल हो जाएंगे, टूट जाएंगे या रफ लगेंगे। अतः यदि आपका पीएच सोप का या shampoo का एल्कली हुआ तो डायरेक्टली आपके हेयर को नुकसान पहुंचाएगा, स्किन में होने वाले बैक्टीरियल इन्फेक्शन को कंट्रोल नहीं कर पाएगा। अतः pH balance shampoo लेना अत्यधिक आवश्यक है। कई बार लोग बाग ये सोचते हैं कि हम बेबी shampoo का उपयोग कर लें, तो मैं बता दूं कि बेबी shampoo बनाया जाता है बच्चों के लिए और उनकी आंखों में ना जाए उसके लिए उसकी पीएच को स्लाइटली एल्कली रखा जाता है, means less acidic, it can be 6.5 to 7.4, क्योंकि वो ही पीएच उनके टेयर्स की होती है। मतलब आंखों में यदि वो साबुन चला जाए या shampoo चला जाए तो बच्चों को आंखों में जलन नहीं होनी चाहिए। लेकिन एडल्ट लोग, बड़े लोग उसका उपयोग करते हैं तो वो उनके लिए हानिकारक है, एडवाइजेबल नहीं है। अतः आपको दो मैसेज है। एक तो जब भी आप साबुन या shampoo खरीदें उसकी पीएच 5.5 टू 6.5 के बीच में होनी चाहिए। नंबर 2, जो एडल्ट लोग हैं कोई वो कभी भी बेबी shampoo का उपयोग ना करे, क्योंकि लेस एसिडिक या स्लाइटली एल्कली होते हैं, वो आपके बालों को डैमेज कर सकते हैं। Thank you, नमस्कार।